बाद भी मुझे ये चीज़ हो रही थी कि यार ये कितना टॉर्चर कर रहे हैं मेरे से। मैं ऑलरेडी
तो guys UK zero seven rider की एक्सपोज video बाहर आ चुकी है, जहां उन्होंने salman khan और बिग बॉस हाउस को एक्सपोज कर दिया है। उनके थॉट्स क्या थे, जहां पर उन्हें बिग बॉस हाउस से बाहर करने के बाद भी दो दिन उन्हें मिलने नहीं दिया गया था और उनके इतने गंदे थॉट्स आए थे, वो माइंड में इतनी चीजें सोच चुके थे। मैं आपको छोटा सा क्लिप भी दिखा देता हूँ, आप क्या सोचते हैं मुझे comment करके जरूर बताएं।
जब बाहर आ रहा था ना तो मेरे तो मेरे दिमाग में ना सबसे पहला थॉट यही चल रहा था कि क्योंकि मुझे बाहर कुछ भी नहीं पता था क्या चल रहा है। तो मैंने एक पॉइंट पर तो मेरे को जब होटल में आकर के रखा गया ना तो उस होटल में आकर के मेरे को दो दिन तक मेरे घर वालों से कोई कांटेक्ट नहीं करने दिया गया। शो खत्म हो चुका था बट उसके बाद भी मुझे ये चीज़ हो रही थी कि यार ये कितना टॉर्चर कर रहे हैं मेरे से। मैं ऑलरेडी तीन महीने की ऐसी जगह बिता करके आया था जहाँ मेरी दुनिया से कोई कॉन्टैक्ट नहीं था, जहाँ मेरा माँ बाप से कोई कॉन्टैक्ट नहीं था, बट इन्होंने दो दिन तक मेरे को मेरी फैमिली से दूर रखा, ना ही इन्होंने मेरे को मेरी फैमिली से कोई कनेक्ट करने दिया, ना ही मुझे मेरा फ़ोन दिया। मैं जब उस दो दिन उस होटल में था ना तो कहीं ना कहीं मेरे दिमाग में एक सुसाइड का थॉट भी आया कि मैंने ऐसा क्या ही कर दिया कि मैं अब तक ये सज़ा भुगत रहा हूँ। भगवान जी ने शायद थोड़ी सद्बुद्धि दी है, मैंने कोई गलत डिसीजन नहीं उठाया उस होटल के अंदर। जब आप पूरी दुनिया से कट ऑफ रहते हैं ना इतने लंबे टाइम पीरियड के बाद है ना, बाहर भी आ जाते हो, उसके बाद भी इन्होंने मेरे को मेरी फैमिली से मिलने नहीं दिया। जो कभी ये वो सच्चाई थी जो कभी बिग बॉस ने दुनिया के सामने रखी नहीं थी।
साढ़े सोलह लाख।
तो guys UK07 rider bigg boss house में थे और उनके कपड़ों का जितना खर्चा आया उतने में तो गाइस घर जा सकता है किसी का। जहां पर उन्होंने ऑफिशियल अपने व्लॉग चैनल में बताया। मैं आपको छोटा
बॉस घर में जितने भी कपड़े आपने मेरे को पहनते हुए देखे हैं, उसका डिजाइनर, वो डिजाइनर था हमारा हर्ष। हर्ष, कितने के कपड़े भिजवाए तूने बिग बॉस के अंदर?
दस लाख से ऊपर के।
साढ़े सोलह लाख।
साढ़े सोलह? शादाब देख रहा था ना।
इसमें ये बोलो तेरा घर जाएगा ब्रो।
जिल्लत मेरी साइड ऑफ द स्टोरी अभी आनी बाकी है, बहुत कुछ एक्सपोज करना है बिग बॉस।
तो गाइस बिग बॉस की हाउस से एक बहुत बड़ा अपडेट निकल के आ रहा है, जहां अभिषेक कुमार को इवेक्टेड कर दिया गया है, बिग बॉस हाउस से बाहर निकाल दिया गया है, क्योंकि उन्हें चिंटू को थप्पड़ मार दिया था जब उनकी ईशा मालपुरिया, चिंटू और अभिषेक की लड़ाई हो रही थी। तो उसी के अंदर पॉकिंग लेवल इतना बढ़ चुका था कि अभिषेक ने चिंटू को थप्पड़ मार दिया और इसी की वजह से उन्हें बाहर निकाल दिया गया। और रीजन अभी कैप्टन अंकिता लोखंडे है, तो उनको पावर दिया गया कि अभिषेक कुमार को बिग बॉस हाउस में रहना चाहिए या नहीं रहना चाहिए इस थप्पड़ के मैटर पर। तो वहीं पर अंकिता लोखंडे ने सीधा ही बोल दिया कि इसे इवेक्टेड कर दिया जाए, बाहर निकाल दिया जाए। तो आपको क्या लगता है ये अंकिता का सही डिसीजन था या गलत था? क्योंकि अभिषेक कुमार को काफी लोग सपोर्ट कर रहे थे और काफी लोग भी पसंद कर रहे थे। अब बिग बॉस हाउस में कोई ऐसा नहीं है जो मुनावर को टक्कर दे पाए। तो आपको क्या लगता है मुझे comment करके जरूर बताएं।